ये है Fire Boltt Rock और ये smart watch almost one week पहले ही फ्लिपकार्ट पे लॉन्च हुई थी। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे इसी स्मार्ट वॉच के बारे में और आप लोगों को मैं आफ्टर 7 डेज रिव्यू देने वाला हूँ स्मार्ट वॉच के बारे में और ये मेरा ऑनेस्ट रिव्यू रहने वाला है। तो चलते हैं फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कैसी है स्मार्ट वॉच की बिल्ड क्वालिटी, कैसी है इसकी डिस्प्ले, कैसे वर्क करते हैं सेंसर्स, सारी चीज़ों को मैंने ऑलरेडी टेस्ट कर लिया है तो आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूं। तो फटाफट वीडियो को लाइक कर देना। सबसे पहले बात करते हैं वॉच के प्राइस के बारे में। तो यार ये स्मार्ट वॉच का जो लॉन्च प्राइस था वो था 2799, बट अभी स्मार्ट वॉच का प्राइस बढ़ के 3500 हो गया है। तो मैं आप लोगों को सजेस्ट यही करूंगा, जब ये स्मार्ट वॉच आप लोग को अंडर 3000 मिले तभी स्मार्ट वॉच को बाय करना। तो बात करते हैं वॉच के बिल्ड एंड डिज़ाइन के बारे में। तो यहाँ पे आप लोग को फुल्ली मेटेलिक बॉडी प्रोवाइड की गई है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी लगती है। इसके अलावा बैक साइड में ग्लास फिनिश का यूज़ किया गया है। बाकी आप लोग यहाँ पे साइड में देख सकते हो क्राउन फिनिश देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी और भी ज़्यादा इनहेंस हो जाती है। इसके अलावा साइड में आप लोगों को एक बटन और एक वर्किंग क्राउन प्रोवाइड किया गया है। ऊपर वाले बटन को प्रेस करके आप लोग स्पोर्ट्स मोड में चले जाओगे। बाकी क्राउन को प्रेस करके आप लोग मेन मेन्यू में चले जाते हो, जहाँ पे वॉच के सारे फीचर्स शो हो जाते हैं। इसी के साथ साथ आप लोग इसको रोटेट करके वॉच फेसेस भी चेंज कर सकते हो। बाकी बात करूँ वॉच के स्ट्रैप के बारे में, तो यहाँ पे काफी बढ़िया क्वालिटी का स्ट्रैप प्रोवाइड कर रही है कंपनी 22 mm का, और काफी सॉफ्ट मटेरियल यहाँ पे यूज किया गया है। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो काफी टॉप नॉच क्वालिटी लगी स्मार्ट वॉच की। अब बात करेंगे इस वॉच के डिस्प्ले के बारे में। तो इस वॉच में आप लोगों को 1.3 इंच की AMOLED plus always on display का फीचर्स प्रोवाइड किया गया है और डिस्प्ले की क्वालिटी यहाँ पे काफ़ी तगड़ी निकल के आती है। आप लोग यहाँ पे खुद भी देख सकते हो, काफ़ी शार्प और पंची कलर देखने को मिल जाता है। बाकी स्मार्ट वॉच को अगर आप लोग आउटडोर इंडोर कहीं भी यूज़ करोगे तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आती है। इसके अलावा यहाँ पे आप लोग को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में दो वॉच फेसेस प्रोवाइड किए जाते हैं, एक है एनालॉग और दूसरा है डिजिटल। तो यहाँ पे आप लोगों को ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में भी कोई भी दिक्कत नहीं आती है विजिबिलिटी को लेकर। इसके अलावा थ्री नाइनटी इंटू थ्री नाइनटी का पिक्सल रेजोल्यूशन भी प्रोवाइड किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को 550 निट्स की ब्राइटनेस भी प्रोवाइड की गई है। बाकी आप लोग कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हो स्मार्ट वॉच में और इसके अंदर भी काफ़ी बढ़िया कलर एक्यूरेसी निकल के आती है। बाकी बात करते हैं अदर फीचर्स के बारे में। तो इस वॉच में ऑफकोर्स आप लोगों को Bluetooth calling, voice assistant, 110 sports mode भी देखने को मिल जाते हैं। डेली लाइफ में जितने भी यूजफुल स्पोर्ट्स मोड होते हैं सारे इस वॉच में अवेलेबल हैं। इसके अलावा बात करूं वाटर रेजिस्टेंस के बारे में, तो इस वॉच में आपको IP68 की रेटिंग प्रोवाइड की गई है। तो नॉर्मल बारिश में आप लोग पहन के निकल सकते हो, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। वहीं बात करते हैं हेल्थ ट्रैकिंग के बारे में। तो इस वॉच में आपको S P O two, heart rate, sleep monitor, stress monitor, breath monitor and female health care का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी बात करते हैं बैटरी बैकअप के बारे में। तो कंपनी यहाँ पे क्लेम तो कर रही है 15 days stand by, but normal use करने पे आपको यहाँ पे आराम से 4 से 5 दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग वॉच में calling plus AMOLED display use करोगे तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ 1 से 2 दिन का ही बैटरी बैकअप देखने को मिलने वाला है। और सिर्फ इतना ही नहीं, इस स्मार्ट वॉच में आप लोग को स्क्रीन लॉक का भी प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाता है। और इसी के साथ साथ यहाँ पे आप लोग को 4 मेन्यू स्टाइल भी देखने को मिल जाएंगे, तो आप लोग अपने चॉइस के अकॉर्डिंग इसको भी चेंज कर सकते हो। बेसिक फीचर्स की बात करूँ तो music control, camera control, weather forecast, stop watch, alarm जैसे काफ़ी सारे फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे।
बात करते हैं वॉच यूआई परफॉर्मेंस की तो यहाँ पे काफ़ी स्मूथली वर्क करती है इस वॉच की यूआई लैग या फिर हैंग जैसा कोई भी इशू फेस मैंने अभी तक नहीं किया है। और आप लोग यहाँ पे खुद भी देख सकते हो काफ़ी स्मूथली वर्क भी कर रही है। अब बात करते हैं एक्यूरेसी की तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी सारी चीज़ें टेस्ट कर ली हैं, आप लोग यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं। हार्ट रेट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप लोग खुद भी देख सकते हो काफ़ी एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड करती है smart watch. At the end यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक से दो रीडिंग का ही फर्क देखने को मिलेगा। बाकी बात करते हैं एस पी टू के बारे में, तो यहाँ पर भी स्मार्ट वॉच काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क कर रही है। यहाँ पे आप लोगों को बिल्कुल भी फर्क देखने को नहीं मिलता है रीडिंग के मामले में। एग्जैक्ट आप लोगों को सेम रीडिंग देखने को मिलता है ऑक्सीमीटर और वॉच के अंदर। और स्मार्ट वॉच को मैंने हवा में और टेबल पे भी रख के टेस्ट किया था, कहीं पर भी कोई रीडिंग शो नहीं करती है स्मार्ट वॉच। अब चलते हैं फटाफट कॉलिंग टेस्ट भी करके दिखा देता हूँ आप लोगों को और देखते हैं कैसी स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी।
हेलो।
हेलो।
हाँ ब्रो, क्या हाल है?
हाँ बस बढ़िया, तू बता।
बस ठीक ठाक। अरे आ, मैं ना वॉच से कॉल कर रहा था, आवाज़ कैसी आ रही है मेरी?
सही आ रही है।
चल मैं करता हूँ बाद में बताया।
ओके।
चल ठीक है, ओके बाय।
कॉलिंग क्लिप्स यहाँ पे आप लोगों ने देख लिया, आपको खुद भी आइडिया मिल गया होगा कैसी स्मार्ट वॉच की कॉलिंग क्वालिटी। तो यार देखो मेरे अकॉर्डिंग तो काफ़ी बढ़िया कॉलिंग क्वालिटी कंपनी प्रोवाइड कर रही है यहाँ पे, क्योंकि स्पीकर और माइक का जो पोजीशन वो काफ़ी सही जगह पर है। सामने वाले की भी आवाज़ काफ़ी अच्छी तरीके से आती है और उसे मेरी आवाज़ काफ़ी अच्छी तरीके से जा रही थी। अब बात करते हैं इस वॉच के कंक्लूजन के बारे में और बात करते हैं आप लोगों को Fire Boltt Rock स्मार्ट वॉच अभी भी लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए। तो यार देखो इस स्मार्ट वॉच में आप लोगों को काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाते हैं। अगर आप लोगों को Fire Boltt Rock अंडर 3000 मिलती है तो काफ़ी ज़्यादा value for money smart watch बन जाती है ये, क्योंकि स्मार्ट वॉच में आप लोगों को अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिल जाती है, डिस्प्ले क्वालिटी भी काफ़ी ज़बरदस्त है और ऑफकोर्स यहाँ पे कॉलिंग क्वालिटी तो बढ़िया देखने को मिलती ही है। तो डेफिनेटली आप लोग स्मार्ट वॉच को चेकआउट कर सकते हो। अभी इसका प्राइस मेरे अकॉर्डिंग थर्टी फाइव हंड्रेड शो हो रहा होगा आप लोगों को, बट मैं आप लोगों को सजेस्ट यही करूंगा जब आप लोगों को Fire Boltt Rock अंडर थ्री थाउजेंड मिले तो जाके चेकआउट कर लेना। बाकी मैंने वॉच की लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी है, जाके चेकआउट भी कर सकते हो। तो बस यही थी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब भी कर दो। मैं मिलता हूँ आप लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।